हेलो एवरिवन आज हम मेथ मेजिक पढ़ेंगे स्टांडर्ड फोर्थ चेप्टर थ्री और ट्रिप टू भोपाल उसमें हम लोगों ने बचो प्रिविएस वीडियो में ये लंच टाइम के बारे में देखा था बाद में बच्चे है वो पजल खेल रहे थे वो वाला लन किय आज आगे लंग करेंगे विच बोट डू वे टेक में कुनसी बोट लेनी चाहिए थे यार सो लोस्ट इन पजल्स थेट दे डू नोट नोटीस थे हेव रिच रिद लेक सब बचे थे वो पजल में बहुत बीजी हो गये थे उसे पजल खेलना बहुत ही अच्छा लगता थ इसलिए वो लोगों ने लेक आ गया वो नोटीस ही नहीं किया देखो यहाँ पे बहुत ही बड़ा लेक है वो पिक्चर में दिखाया है और महाँ पे क्या है स्मॉल आइलेंड भी है यहाँ पे देखो बहुत सारी ड़क से वो जोर जोर से आवाज कर रही है इसमें से कोई बच्चे है वो डख को क्या दे रहे थे बच्चो पोपकोन है वो दे रहे थे नाव कंस था एक्साइटिंग पार्ट अब कहाँ पे आए वो एक्साइटिंग पार्ट यानिकी खुशी का महल हुआ अब बच्च करने का टाइम है वो लोगों को क्या करना है उसे सिलेक्ट करना है कि वो कौनसी बच में बेठेंगे वो चूज करना इजी था नहीं यानि कि वो आसानी से चूज कर सकते नहीं थे धेर आर डिफरंट काइंड्स ओफ बोट्स यहाँ पे अलग-अलग टाइप की बोट्स है Each has a different ticket, ticket price and also different trip times देखो यहाँ पे बहुत सारी बोट है तो सभी बोट की ticket price है वो अलग है और उसका trip का time भी अलग दिया है नेम अब दी बोट यहाँ पे बोट के नेम दिये है टिकेट प्राइस जोब बोट है उसकी ticket price कितनी है वो after then trip time यानि कि वो कितने time तक आपको उसमें trip मिलेगी first double देकर उसकी ticket price कितनी है 30 रुपीज है और trip time कितना है 45 minutes यानि कि आप double देकर बोट लोगे तो आपको 30 रुपीज पे करने होगे और वो कितने मिनिट तक बोटिंग करवाएगा 45 minutes तक बोटिंग होगी second pedal boat 15 रुपीज 30 minutes उसका trip time है next third motor boat उसकी ticket price है 25 रुपीज और 20 minutes वो trip time है after that next number 4 boat with horse उसके ticket price है रुपीज 15 और कितने minutes का trip time है 45 minutes का trip time है four of us will take a pedal boat and race with gori and her group देखो ये बची है वो क्या बोल रही है कि हम लोग कौन सी बोट लेंगे pedal boat लेंगे और gori और उसका group है उसके साथ क्या लगाएंगे race लगाएंगे next we will take the motor boat और ये लोगों ने क्या बोला हम लोग क्या लेंगे motor boat लेंगे it is costly but fun zoom देखो इस ने क्या बोला कि motor boat है वो costly है देखो pedal boat की price कितनी है 15 रुपीज है motor boat की price है रुपीज 25 तो उसने बोला कि motor boat है वो costly है पर वो चल्दी से उसमें sorry उसमें क्या आएगा मजा आएगा और कैसे जाएगी वो zoom let us take the or boat it is not costly and we get more time for a peaceful ride यह बच्चे है उसने क्या बोला हम लोग क्या लेंगे और बोट में बोटिंग करेंगे और वो costly भी नहीं है और हमें riding के बोटिंग के लिए स्यादा time मिलेगा देखो यहाँ पे है और बोट में है boat with horse में उसका ticket price 15 रुपीज है और वो कितने मिनिट्स trip time है उसका 45 मिनिट्स देखो यहाँ पे motor boat में 25 रुपीज पे करोंगे फिर भी उसका trip time है वो बचो 20 मिनिट्स ही है यहाँ पे तो 15 रुपीज पे करेंगे फिर भी वो 45 मिनिट्स का बोटिंग होगा next hey we are going on the double decker इसने क्या बोला कि हम लोग double decker में जाएंगे it also has music इसमें क्या है music भी है it costs a lot but we get more time इसने क्या बोला कि उसकी cost है वो ज्यादा है पर हम लोग ज्यादा time तक बोटिंग भी कर सकते है यहाँ पे देखो यह रहा डबल decker उसका 30 रूपीज है और कितने मिनिट्स का trip time है उसका 45 मिनिट्स का यहाँ पे देखो questions दिये है इंडरा एंड भानू first went in the motor boat and then took the or boat देखो इंडरा और भानू ने पहले कौन सी बोट में बोटिंग करना चुरू किया था motor boat ली and then यानि कि उसके बाद उसने कौन सी बोट ली or boat first they took motor boat and after that they took or boat यहाँ पे question दिये है उसके answer लिखने है how much did they pay for both the boats अब वो दोनों ने दोनों बोट के लिए कितने रुपीज है वो पे किये होंगे देखो यहाँ पे जो price दिया है वो per child price दिया है यानि कि एक बचे का इतने रुपीज की टिकेट है और यहाँ पे दो बचे जा रहे इंद्रों और भानू चलो हम count करते देखते हैं कुछ सा है बचो मोटर बोट है मोटर बोट की price कितनी है यहाँ पे मैंने लिखा है price of motorboat is equal to रुपीज 25 उसके बाद और बोट है यहाँ पे और बोट का है यहाँ पे लिखा है price of और बोट is equal to रुपीज 15 देखो यहाँ पे दिया ही है motorboat का price 25 और और बोट का price है 15 अब दो बच्चे है इंद्र और भानू तो total price find करेंगे total price paid is equal to number of person price of motorboat plus price of और बोट कितने बच्चे है दो तो यहाँ पे लिखेंगे 2 motorboat की price है 25 प्लस 15 यह दो नोका प्लस करेंगे तो 40 और यह दो नोका क्या करेंगे multiply 2 multiply 40 is equal to 80 thus they paid rupees 80 for both the ports दोनों बोट के लिए उसे कितने रुपीज पे करने होंगे 80 रुपीज यहाँ पे हम लिखेंगे रुपीज 80 next how much time did they get for both rides देखो अब उसे राइडिंग के लिए कितना time मिला होगा वही दोनों बोट है motorboat और और बोट यहाँ पे देखो motorboat का राइडिंग है 20 मिनिट्स और ओर बोट का राइडिंग है 45 मिनिट्स यहाँ पे count किया है time of motorboat is equal to 20 minutes time of overboat is equal to 45 minutes total time is equal to time of motorboat plus time of overboat यानि कि वो दोनों ने दोनों बोट में राइडिंग किया था इसलिए हम दोनों बोट का total time उसे count करेंगे 20 plus 45 minutes दोनों का plus करेंगे तो 65 minutes 1 hour में कितनी minutes होती है बचो 60 minutes होती है यहाँ पे 65 minutes है इसलिए 1 hour and 5 minutes Does, they got 65 minutes for both rides इंद्र अर्भानु ने कितने minutes riding किया टोटल 65 minutes यहाँ पे लिखेंगे 65 minutes Next One group of children went for the double-decker trip एक group के children है वो कौन से trip में कहे है Double-decker में They paid rupees 450 in total वो लोगोंने total 450 rupees है वो paid किये How many children went for the double-decker trip अब क्या बताना है उसमें कितने children है वो double-decker trip में गए होंगे यहाँ पे वो total price है वो दिया है 450 rupees है वो double-decker trip के लिए लोगोंने दिये थे अब हमें बताना है कि कितने children है वो trip में गए होंगे अब डबल-decker trip की price देखते है देखो यहाँ पे डबल-decker trip की ticket price है rupees 30 अब उसे हम count करेंगे कि वो लोग 450 rupees देंगे तो कितने children है वो trip में गए होंगे price of double-decker boat is equal to rupees 30 children paid rupees 450 अब देखो 30 rupees में वो एक children एक child है वो बेट सकता है 450 rupees में कितने children है वो बेट है होंगे cross multiplication 450 multiply 1 upon 30 00 cut 45 divide 3 करोगे तो आएगा 15 इसलिए 3 और 45 cut right 15 15 मनजा 15 thus 15 children went for the double-decker trip कितने बच्चे गए होंगे बच्चो 15 children है वो double-decker trip में गए होंगे यहाँ पे लिखेंगे 15 children next which boat makes two trips in one hour अब हमें बताना है कि कौन सी boat है वो एक घंटे में two trips यानि कि दो चक्कर लगाएगी चलो यहाँ पे देखते है पहले एक घंटे में कितने मिनिट सोती है बच्चो 60 मिनिट सोती है तो यहाँ पे देखो 45-45 का करेंगे तो 90 मिनिट सो जाएगा 30-30 दो बार करेंगे तो एक कंटा हो जाएगा यानि कि 60 मिनिट तो कौन सी boat होगी वो पेडल बोट होगी after that देखो 2020 करोगे तो 40 मिनिट 45-45 then 90 मिनिट इसलिए कौन सी boat आएगी पेडल बोट देखो 1 hour is equal to 60 मिनिट पेडल बोट has 30 मिनिट for a trip time so it makes 2 trips in 60 मिनिट तौस पेडल बोट makes 2 trips in 1 hour एक कंटे में 2 trips कौन लगाएगा पेडल बोट next which boat takes less than half an hour to complete a trip इसमें से इसी कौन सी boat है वो एक trip complete करने में less than half an hour यानि कि आधे गंटे से कंटाइम लेगी एक गंटे में कितनी मिनिट सोती है बचो 60 मिनिट यानि कि आधे गंटे में कितनी होगी 30 मिनिट चलोब यहाँ पे देखते है 30 मिनिट से less कौन सा है 45 मिनिट 30 मिनिट 30 मिनिट से less यानि कि less than half an hour बुला है इसलिए pedal boat आएगा नहीं क्योंकि वो 30 मिनिट cover करता है distance अब यहाँ पे देखो 20 मिनिट से वो 30 से less है यानि कि motor boat आएगी यहाँ पे लिखेंगे half hour is equal to 30 मिनिट से for a trip time which is less than half an hour तुस मोटर बोट takes less than half an hour to complete a trip next which boat gives them the most time taking the list money इसमें से ऐसी कौन सी boat है वो most time देगी और money है वो कम लेगी चलो यहाँ पे देखते है सबसे ज्यादा time पहले देखते है किसका है 45 मिनिट डबल लेकर की प्राइज trip time है after that 30 मिनिट देखो सबसे ज्यादा 45 मिनिट सी है इसमें तो इसका भी 45 मिनिट से इसका भी 45 मिनिट से अब यह दोनों में देखना है कि ticket price किसका कौम है इसका 30 रूपीज है और इसका 15 रूपीज है यानि कि boat with ores का price है वो कम है इसलिए हम क्या लिखेंगे यहाँ पे जावेद वेंट twice for boating he paid a total of rupees 40 and voted for 50 minutes which two boats did he take देखो इसने क्या बोला जावेद है वो दो बार boating में गया उसने कितने रूपीज दिये total मिला कर 40 रूपीज दिये और उसने कितने टाइम 50 मिनिट से वो boating किया तो अब हमें find करना है कि कौन सी दो बोट है वो जावेद ने ली होगी चलो पहले उसने 40 रूपीज पे किया है और 50 मिनिट का टाइम है यहाँ पे देखते है बोक्स में ये वाले देखो total 50 मिनिट का टाइम है यानि कि 45 और 45 दोनों तो आएगा नहीं क्योंकि 2 बोट हो नहीं सकती है तो कौन सा बचा ये पेडल बोट और मोटल बोट बचा उसने देखो 30 प्लस 20 करेंगे तो 50 मिनिट से हो गया येस हो गया और उसने कितने रूपीज दी है बचो टोटल मिला के 40 रूपीज तो 15 और 25 का प्लस करोगे तो रूपीज 40 हो जाएगा इसलिए अब हम इहां पे देखेंगे देखो टोटल टिकेट प्राइज फोर पेडल बोट और मोटल बोट इस इक्वाल्स तो रूपीज 15 प्लस रूपीज 25 इस इक्वाल्स तो रूपीज 40 Total trip time for pedal boat and motor boat is equals to 30 minutes plus 20 minutes is equals to 50 minutes Thus, Chaved took pedal boat and motor boat Chaved ने कुल सी boat ली होगी? Pedal boat ली होगी एक और एक motor boat ली होगी Thank you